सीएससी की ओर से एक ड्राइव चलाई जा रही है, जिसका नाम है Mega Farmer Registration ड्राइव। इस ड्राइव के अंदर सीएससी वीएलई को करना क्या है फ्रेंड? जो भी आपके आसपास किसान होंगे जिनका पीएम किसान सम्मान निधि योजना का पेमेंट आता होगा, मतलब सालाना 6000 जो आती है, इस प्रकार के जो भी लाभुक होंगे उनका रजिस्ट्रेशन हमें करना है CSC Kisan e mart के माध्यम से। इससे दोस्तों किसानों का लाभ क्या होगा कि वो एफपीओ में डायरेक्ट जुड़ जाएंगे और उनकी जो भी फल और सब्जी होगी वो आसानी से बड़े बाज़ारों तक पहुंच पाएगी। फ्रेंड, सीएससी एफपीओ योजना क्या है ये तो आपको पता ही होगा कि हर ब्लॉक में एक एफपीओ ओपन होने वाली थी। सभी ब्लॉकों में ये ओपन हुई है या फिर नहीं हुई है ये तो हमें पता नहीं, लेकिन दोस्तों इस प्रकार के जो लाभुक होंगे पीएम किसान सम्मान निधि योजना के, उनका रजिस्ट्रेशन हमें करना है सीएससी पोर्टल के माध्यम से। वो हम किस प्रकार से कर पाएंगे तो चलिए हम उसे आगे जानेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से करना चाहूँगा गुजारिश, जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल New Update online को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ्रेंड आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट और प्रैक्टिकल वीडियो हमारे चैनल पर टाइम टू टाइम आते रहते हैं। जब भी दोस्तों आप पीएम किसान सम्मान निधि योजना के जो लाभुक हैं उनका रजिस्ट्रेशन आप डिजिटल सेवा की पोर्टल की मदद से करना चाहते हैं किसान ई मार्ट के प्लेटफॉर्म में, तो किस प्रकार से आप करेंगे फ्रेंड? सबसे पहले हमें डिजिटल सेवा की पोर्टल को ओपन करना है। ओपन करने के बाद हम इसे लॉगिन भी कर लेंगे। जैसे हम लॉगिन करेंगे फ्रेंड, इस प्रकार की डैशबोर्ड आपको नजर आएगी। अब हमें करना क्या है, सर्विसेज पे क्लिक करना है। जब हम सर्विसेज पे क्लिक कर लेंगे, इसके बाद सर्च के मेनू में हमें सर्च करना है। तो यहाँ पे हमें क्या टाइप करना है फ्रेंड, किसान हम टाइप करेंगे यहाँ पे। जैसे हम किसान टाइप करेंगे तो काफ़ी सर्विस आप देख पाएंगे, लेकिन हमारे कर्सर के पास जो सर्विस आपको नज़र आ रही होगी किसान ई मार्ट, इसी ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है आगे के ऑप्शन में जाने के लिए। सेकेंड डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार का होगा। हमें क्या करना है, लॉगिन विथ डिजिटल सेवा कनेक्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही फ्रेंड हम इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो कुछ इंटरनल डैशबोर्ड हमें इस प्रकार की नज़र आएगी। पीएम किसान सम्मान निधि योजना के जो लाभुक होंगे, इस प्रकार के जो भी किसान होंगे, उनका अगर हमें रजिस्ट्रेशन करना है एफपीओ के अंदर तो हमें करना क्या होगा, तो हमें करना क्या होगा, काफ़ी ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे। Add farmer registration, add farmer stock, add upcoming stock, view upcoming stock, इस प्रकार की काफ़ी ऑप्शन यहाँ पे दी गई है। लेकिन दोस्तों जब आपको किसान ऐड करना हो किसान ई मार्ट के पोर्टल में, तो आपको करना क्या है, ऐड फार्मर रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक करना है फ्रेंड। इसके बाद किसान का कुछ नॉर्मल सा डिटेल यहाँ पे हमें फिल करने की आवश्यकता है और कुछ डॉक्यूमेंट अपलोड करने की आवश्यकता है। उसके बाद आसानी से इस प्रकार के जो भी किसान होंगे उनका सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। तो करना क्या होता है फ्रेंड, सबसे पहले हमें फार्मर का नाम यहाँ पे फिल करना होता है, इसके बाद उनके फादर का नाम, इसी प्रकार से email ID, gender, mobile number, date of birth, ये कुछ नॉर्मल से डिटेल फिल करने की आवश्यकता होती है। फार्मर की जो भी बैंक अकाउंट होगा जिसमें उनका जिसमें उनका पीएम किसान सम्मान निधि योजना का पेमेंट आता हो, उसी बैंक अकाउंट का आप यूज़ कर सकते हैं या फिर जो भी बैंक अकाउंट वो देंगे, उनके बैंक डिटेल को यहाँ पे फिल करने की आवश्यकता होगी। इसके साथ ही दोस्तों उनके पासबुक को भी अपलोड करने की आवश्यकता होगी या फिर उनके पास कैंसल चेक है तो उसे भी आप अपलोड कर सकते हैं। जब हम थोड़ी कर्सर को डाउन करेंगे फ्रेंड, आप ऑप्शन देख पाएँगे फार्मर एड्रेस डिटेल, तो जो भी किसान होंगे उनकी पूरी एड्रेस को यहाँ पे फिल कर देना है। इसके साथ ही कुछ और इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट जो आपको अपलोड करनी है वो ये रहा, जैसे कि किसान का पैन कार्ड। इसके साथ ही आईडी प्रूफ में आप आधार कार्ड को अपलोड कर सकते हैं। एड्रेस प्रूफ की बात करें फ्रेंड तो तीन ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे, voter ID card, driving licence और इलेक्ट्रिक बिल। इन सब में कोई भी एक डॉक्यूमेंट को आपको सेलेक्ट कर लेना है। अंत में आपको करना क्या है, किसान रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबमिट कर देना है फ्रेंड। सक्सेसफुली इस प्रकार के जो भी किसान होंगे उनका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। साइड में दोस्तों काफ़ी ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे। जो भी किसान का हम रजिस्ट्रेशन करेंगे, अगर उनके पास फल या सब्जियां स्टॉक में है तो उस स्टॉक को दिखाने के लिए हमें करना क्या होगा, ऐड फार्मर स्टॉक में क्लिक करेंगे और जिस भी किसान के पास स्टॉक होगी उसकी पूरी डिटेल हमें यहाँ पे फिल कर देना होगा। ये जानकारी एफपीओ के पास पहुँच जाएगी कि किस किसान के पास कितनी फल या सब्जी है, वो आगे की प्रोसेस करेंगे। इन सब के बारे में आप पहले ही जान चुके होंगे कि क्या होती है एफपीओ। अगर आपको पता नहीं तो आप गूगल में इसके बारे में सर्च कर सकते हैं या फिर हमारे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाएं, पूरी जानकारी वाली वीडियो आपको वहां पे मिल जाएगी कि एफपीओ आखिर होता क्या है। आशा करता हूं दोस्तों सारी बातें आपके समझ में आ चुकी होगी कि Mega Farmer Registration ड्राइव में हमें किस प्रकार से किसानों का रजिस्ट्रेशन करना है। अपने आसपास के ज़्यादा से ज़्यादा किसानों का आप रजिस्ट्रेशन करें। कमीशन क्या मिलेगी अभी तो ये कंफर्म नहीं है, आने वाले समय में पता चल सकता है कि रजिस्ट्रेशन का कमीशन मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो दोस्तों तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.